हमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल ज्ञान ओके में आज की इस वीडियो में हम जानेंगे NOC यानी No Objection Certificate के बारे में जिसे हम हिंदी में अनापत्ती प्रमान पत्र भी कहते NOC एक अनापत्ती प्रमान पत्र है जब किसी व्यक्ती के द्वारा किसी बैंक और किसी नीजी कमपनी के लिए गए किसी भी प्रकार के लोन के समाप्त हो जाने पर या फिर किसी भी एजेंसी, संगठन, संस्थान या कुछ मामलों में किसी व्यक्ती के द्वारा जारी किया गया कानुनी प्रमान पत्र है जिसका मतलब होता है कोई आपत्ती ना होना अब सवाल यह उड़ता है कि अनोसी क्यों बनाई जाती है तो दोस्तों कोई ऐसा कार्य और लेंदेन जहां पर आपत्ती की संभावना हो उस जगह पर अनोसी प्रमान पत्र बनाया जाता है ताकि भविश्य में किसी भी प्रकार की आपत्ती ना हो ऐसी स्थिती में अनोसी बनवाना आपके लिए बहुत जादा फायतेवन हो सकता है क्योंकि भविश्य में अगर आप पर किसी भी मामले पर दोश लगता है तो आपके पास NOC प्रमान पत्र होने की कारण आपको दोशी नहीं माना जाएगा अब सवाल यह भी उड़ता है कि NOC कब-कब बनाई जाती है तो आईए वो भी देख लेते हैं तो दोस्तो ऐसी कई परिस्थितियां हैं जिनमें NOC बनाई जाती है जैसे कि लोन के समाप्त होने पर अगर आप किसी बैंक से लोन लेते हैं और उसको चुका देते हैं तो वहाँ पर आपको लोन की समाप्ती के उपर NOC प्रमान पत्र लीना होता है यह पत्र हाला की बैंक खुद ही जारी कर देता है परन्तु अगर बैंक ना दे तो आपको NOC की मांग करनी चाहिए दूसरा किसी वाहन की किष्ट पूरी होने पर भी NOC जारी किया जाता है तीसरा जब आप कहीं जॉब कर रहे हैं और उसके साथ ही आपको कोई दूसरी जॉब भी करनी है तो उसके लिए आपको अपनी पिछली जॉब से NOC चाहिए होगी NOC यानि No Objection Certificate जिससे यह मालूम बढ़ेगा कि उनको आपकी दूसरी जॉब से कोई आपती नहीं तो दोस्तों देखा जाए तो एक NOC में शामिल दलो के मूल विवरन शामिल होते हैं और जिस किसी को भी इसकी चिंदा होती है उन्हें संभोधित किया जाता है तो दोस्तों यह थी हमारी आज की विडियो इस विडियो से related questions के लिए आप हमें comment भी कर सकते हैं और इसी प्रकार की informative विडियोस पाने के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहें लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेर करें और विडियो के नीचे दिये गए बेल आइकन को दबाना ना भूलें धन्यवाद